दोस्तों, आज की कहानी है भाभी आपको जरा भी शर्म नहीं आई क्या मेरे साथ ऐसा करते हुए। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंच सके हर नया वीडियो। मोबाइल पर रिंग होते अनुज जल्दी से मोबाइल लेकर बालकनी में जाकर धीरे धीरे बातें करने लगा। लगभग महीने भर से ये सिलसिला चल रहा था। पत्नी मनस्वी ये सब देखकर अनुज पर अब शक करने लगी थी। बहुत बार वह कोशिश करती, देखे तो सही किसका फोन आ रहा है, पर वह देखती उसके पहले ही अनुज फोन लेकर वहां से हट जाता। मनस्वी का शक बढ़ता जा रहा था। एक दिन अनुज फोन चार्ज में लगाकर कहीं बाहर निकल गया और मोबाइल पर किसी नंबर से फोन आया देख मनस्वी ने झट से उठा लिया, पर इसके हेलो करते उधर से फोन कट गया। मनस्वी चाह कर भी पुनः कॉल बैक नहीं कर पाई। फोन लॉक हो गया और नंबर पता नहीं होने की वजह से वह फोन नहीं कर पाई। शादी को चार महीने हुए थे और महीने भर से अनुज का व्यवहार देखकर मनस्वी को शक हो रहा था, कहीं अनुज का कोई पुराना प्रेम प्रसंग तो नहीं जिससे बात करने अनुज बालकनी में चला जाता और धीरे धीरे बात करता। बहुत कोशिश के बाद मनस्वी बस इतना ही सुन पाई थी कि चिंता नहीं करे, सब सही होगा, मैं हूं ना, बस थोड़ा वक्त दे, फिर मैं उससे बात कर लूंगा। आने दो, आज मैं अनुज से पूछ कर रहूंगी आखिर वह किससे बात करता है। अगर कोई लड़की उसकी जिंदगी में पहले से ही थी तो मुझसे शादी क्यों की। अनुज जब लौट कर आया, मनस्वी पहले से तमतमाए बैठी थी। सवाल दागने शुरू कर दिए, आपकी जिंदगी में पहले से कोई और थी तो मुझसे विवाह क्यों किया? कौन है वह जिसका फोन आते हुआ ऐसी क्या बात है? आज आप मुझे सब सच सच बताइए, नहीं तो मैं अभी अपने मायके चली जाऊंगी। मायके की धमकी जैसे ही दी अनुज परेशान हो उठा। वह एक पल को सब बताने को तैयार हो गया, पर दूजे पल कुछ सोचकर खामोश हो गया। बताओ भी अनुज, वो कौन है? तुम्हारा किसी के साथ अफेयर था तो मेरी जिंदगी बर्बाद करने का तुम्हें कोई हक बताने को तैयार हो गया, पर दूजे पल कुछ सोचकर खामोश हो गया। अब बताओ भी अनुज, वो कौन है? तुम्हारा किसी के साथ अफेयर था तो मेरी जिंदगी बर्बाद करने का तुम्हें कोई हक नहीं था। कहते हुए मनोज मनस्वी रो पड़ी। तभी फिर से अनुज के मोबाइल पर उसी नंबर से फोन आया। अनुज जल्दी से कमरे से निकलकर बात करने लगा। तभी मनस्वी उठकर उसके पीछे पीछे गई और फोन छीनकर बोली, कौन हो तुम? मेरे पति से ऐसे चोरी छिपे बात। हमारी जिंदगी से निकल जाओ, नहीं तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। मनु तुम। उधर से घबराहट और परेशान सी जानी पहचानी आवाज सुन वह आपे से बाहर हो गई। भाभी आप मेरे पति से ऐसे चोरी छिपे बात करती हैं, मेरी जिंदगी बर्बाद कर रही हैं, आपको जरा भी शर्म नहीं आई ऐसा करते हुए। कहते हुए मनस्वी ने फोन काट दिया। अपनी भाभी की सुन तो सुन तो भी अनसुना कर दी। हो गई तसल्ली, पता चल ही गया है तो अभी के अभी अपने मायके चली जाओ, फिर यहाँ आने से पहले सौ बार सोच लेना। अनुज ने भी गुस्से में कह दिया। मनस्वी घर जाकर अपनी माँ को बताने को आतुर जल्दी से चार कपड़े ले बस पकड़ मायके पहुँच गई। मायके पहुंचकर माँ से सब कह बैठी। तभी अपनी भाभी का उतरा चेहरा देख वह बस गरजने को ही हुई थी कि माँ ने रोकते हुए कहा, बेटा जिस पति पर शक कर तू उसे और अपनी भाभी को भला बुरा कह चुकी है वो सब मुझे पता चल गया, पर सच कहने की हिम्मत किसी में नहीं है। फिर भी आज तुम्हें इस शक से निजात दिलाना जरूरी है। सुन, अभी एक महीने पहले तेरे भाई मनन का तबीयत बिगड़ गई। अस्पताल में जांच पड़ताल करवाया तो पता चला उसे कैंसर है। उसके इलाज के लिए हम सास बहू कहाँ कहाँ अकेले दौड़ते तो तेरी भाभी से ही मैंने कहा अनुज जी से बात कर लो। अनुज जी सुनकर बोले, मनु को कुछ मत बताना, वह परेशान हो जाएगी। मैं सब इंतजाम करवाता हूँ, उनका इलाज अच्छे से करवाएंगे। बस आपको मनु से बात करती थी, मैं सब ठीक है कहती रही, पर तेरी माँ और भाभी जिस दर्द से गुजर रहे हैं वो तुम्हें बताकर परेशान नहीं करना चाहते थे। ये सब सुनते ही मनस्वी वहीं फर्श पर बैठकर रोने लगी। उसकी भाभी उसे गले लगाकर चुप कराने की कोशिश की तो मनु हाथ जोड़कर माफी मांगते हुए बोली, भाभी मुझे माफ कर दो। इधर अनुज जैसे किसी से धीरे धीरे बात कर रहे थे। मुझे शक होने लगा कि उनकी जिंदगी में कोई और है और आज जब आपकी आवाज़ सुनी तो मेरा दिमाग ही घूम गया। मनु कोई भी पत्नी पति के इस तरह के व्यवहार पर शक करेगी मैं समझ सकती हूँ, पर हम सबको भी यही लगा तू भैया से इतना प्रेम करती है, उनकी बीमारी सुन घबरा जाएगी, बस हमने तुमसे छिपाया। अनुज जी बहुत अच्छे हैं, तुमसे बहुत प्यार करते हैं। भाभी भी रोते हुए बोली। अनुज भी मनस्वी के पीछे पीछे आ चुका था। मनु शक की वजह से तुमने कितना कुछ कह दिया, हमें तुम्हें पहले ही बता देना चाहिए था, पर हम तुम्हारे भले का सोचकर छिपा रहे थे और तुम शक की बीमारी में गिर रही थी। अब सब जान चुकी हो तो मैं यही कहूँगा यहाँ रहकर माँ और भाभी को संभालो, मैं भैया को देखता हूँ। उनका इलाज लंबा चलेगा और सबको धैर्य रखना होगा और हिम्मत भी। अनुज के कहते मनस्वी दौड़कर उसके सीने से लगते हुए माफी मांगते हुए बोली, तुम तो मेरे ही परिवार का भला सोच रहे थे और मैं तुम पर शक कर रही थी। मुझे पहले क्यों नहीं बताया, सब कुछ अकेले संभाल रहे थे, अब तो पता चल गया ना। बेवजह शक करके सबको और दुखी कर दी जो पहले से ही दुखी है। अनुज ने कहा और अपनी जिम्मेदारी निभाने अस्पताल की ओर चल दिया।